नमस्कार दोस्तों, मैं करुणा स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। आशा करती हूँ आप सभी घर पर होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों, ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ class 12th के homescience वाले स्टूडेंट्स के लिए। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ examachievement को सब्सक्राइब कर लें, और अगर नए नहीं हैं, आप पहले इस चैनल पर आ चुके हैं और आपने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि मेरी हिम्मत भी बनी रहे और मैं इस तरह की और वीडियोस को आपके लिए लेकर आती रहूं। दोस्तों, अब शुरू करते हैं हमारा चैप्टर नंबर 11, वस्त्र एवं परिधान के लिए डिज़ाइन। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं डिज़ाइन की। डिज़ाइन क्या होता है? तो यह उच्च फैशन पोशाकों और उससे जुड़ी वस्तुओं के लिए प्रयोग में लाया जाता है। डिज़ाइन मात्र सजावट नहीं होती, एक मोहक वस्तु अच्छे से डिज़ाइन की हुई नहीं समझी जाती यदि वह उपयोग के लिए सही नहीं है तो। डिज़ाइन उत्पादों की कल्पना करने, योजना बनाने और उसको कार्यान्वित करने की मानवीय सामर्थ्य है, जो मानव जाति को किसी विशेष व्यक्ति अथवा सामूहिक उद्देश्य को पूरा करने में सहायता करती है। डिज़ाइन विश्लेषण क्या है? चाही गई वस्तु की रचना के लिए डिज़ाइन एक योजना के अनुसार व्यवस्था होती है। यह योजना के कार्यात्मक भाग में से एक कदम आगे होती है और एक परिणाम देती है, जिससे सौंदर्यबोधक संतोष मिलता है। इसका अध्ययन दो पहलुओं में होता है, पहला संरचनात्मक और दूसरा अनुपयुक्त। डिज़ाइन के प्रकार क्या हैं? सबसे पहले संरचनात्मक डिज़ाइन वह है जो रूप पर निर्भर करता है, ना कि ऊपरी सजावट पर। पोशाक में यह कपड़े की मूल कटाई या आकार से संबंध रखता है। दूसरा है अनुपयुक्त डिज़ाइन। मुख्य डिज़ाइन का एक भाग होता है जो मूल संरचना के ऊपर बनाया जाता है। वस्त्र की सज्जा में रंगाई तथा छपाई, कसीदाकारी और सुई धागे का काम उसका रूप बदल देता है। डिज़ाइन के मुख्य कारक तो वो है डिज़ाइन के तत्व: रेखा, रंग, रूप, आकार और बनावट, ये डिज़ाइन के तत्व हैं। डिज़ाइन के सिद्धांत हैं सामंजस्य, संतुलन, आवर्तन, अनुपात और महत्व। डिज़ाइन के तत्व रंग हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं रंग की, तो उत्पाद की पहचान का श्रेय अधिकतर रंग को दिया जाता है। रंग मौसम, सांस्कृतिक भावना और फैशन का मुख्य अंग है।
रंग सिद्धांत रंग को प्रकाश के किसी वस्तु के पृष्ठ से टकराकर परावर्तन होने के रूप में परिभाषित करते हैं। कहा जाता है सूर्य की किरणें अगर किसी ऑब्जेक्ट पर पड़ती हैं तो उस ऑब्जेक्ट से बाकी छह रंगतों को वो वापस से रिफ्लेक्ट कर देता है और जिस रंगत को वो वहाँ पर छोड़ देता है उसी रंगत की वह वस्तु दिखाई पड़ने लगती है। इसी चीज को यहाँ पर समझाया गया है। किरण दृष्टिपटल यानी कि रेटिना से टकराती है और आंख की तंत्रिकाओं की कोशिकाओं को उत्तेजित करती है। तंत्रिका मस्तिष्क को एक संदेश भेजती है जो एक विशेष अनुभूति उत्पन्न करता है और हम रंग को अनुभव करते हैं। नेक्स्ट है, जो रंग मस्तिष्क द्वारा अवलोकित किया जाता है वो प्रकाश स्रोत की एक विशिष्ट तरंग के संयोजन पर निर्भर करता है। किसी वस्तु का रंग देखने के लिए ह्यू यानी कि रंगत का होना आवश्यक है। वस्तु द्वारा परावर्तित प्रकाश को देखा जा सके। जब प्रकाश की सभी किरणें परावर्तित होती हैं तो वस्तु सफ़ेद दिखाई पड़ने लगती है। मतलब अगर सूर्य की किरणें अपने सातों रंगों को वापस खींच लेगी, यानी कि वस्तु किसी भी एक भी रंग को एब्जॉर्ब नहीं करेगी, तो वो सफ़ेद रंग की दिखाई पड़ेगी। और जब कोई भी किरण परावर्तित नहीं होती, यानी कि जब सातों की सातों रंगतें उस वस्तु को, वो वस्तु अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, किसी को रिफ्लेक्ट नहीं करती, तब वो काली दिखाई पड़ने लगती है। बात कर लेते हैं रंगों का उल्लेखन। तो रंग को तीन रूपों में उल्लेखित किया गया है, जिसको बोलते हैं रंगत, मान और तीव्रता या फिर क्रोमा। तो रंग क्या है? रंग सामान्य नाम है। वर्ण क्रम में सात रंगों को दर्शाता है। मुंसेल रंग चक्र द्वारा रंगों को निम्न प्रकार विभाजित किया गया है, यानी कि रंग का मूल्य या फिर मान। ये रंग के हल्के या गहरेपन को बताता है, जिसे आभा यानी कि टिंट या फिर रंगत यानी कि शेड कहा जाता है। सफ़ेद रंग का मान अधिक होता है और काले रंग का मान कम होता है। इस चीज़ को मैं आपको ऐसे समझाऊंगी कि अगर हमने लाल रंग उठाया और लाल रंग में अगर हम सफ़ेद रंग मिला देते हैं तो वो सफ़ेद रंग के मतलब लाल रंग के मान को बढ़ाएगा। और अगर हम उस लाल रंग में काला रंग मिला देते हैं या ब्राउन रंग मिला देते हैं, गहरा रंग मिला देते हैं, तो वो उस रंग के मान यानी कि लाल रंग के मान को घटाएगा। यानी कि सफ़ेद रंग मिलाने पर रंग का मान बढ़ता है और गहरा रंग मिलाने पर रंग का मान घटता है। बात कर लेते हैं सघनता की। सघनता क्या होती है? तो सघनता होती है रंगत की चमक, जिसकी बात हो रही है यहाँ पे तीव्रता या कोमा के रूप में। तीव्रता या कोमा को सघनता बोला जाता है। जो रंग जितना विशुद्ध होगा उसकी सघनता या उसकी तीव्रता उतनी अधिक होगी, और इस रंग में अगर कोई दूसरा रंग मिला दिया जाएगा तो इसकी सघनता या इस रंग की मंदता कम हो जाएगी, उस रंग में डलनेस आ जाएगी। बात कर लेते हैं रंगों के प्रकार। तो रंगों के प्रकार में है तीन रंग, प्राथमिक रंग, द्वितीयक रंग और तृतीयक रंग। दोस्तों प्राथमिक रंग तीन होते हैं, लाल, पीला और नीला। ये प्राथमिक रंग माने गए हैं। द्वितीयक रंग होते हैं जो दो प्राथमिक रंगों को मिलने से बनते हैं, जैसे कि लाल और पीला दो रंगों को मिला दिया जाए तो बनेगा नारंगी। पीला और नीले रंग को अगर मिला दिया जाए तो बनेगा बैंगनी। पीले और नीले रंग को अगर मिला दिया जाए तो बनेगा हरा। लाल और नीले रंग को मिला दिया जाए तो बनेगा बैंगनी। इस तरह से किन्हीं दो प्राथमिक रंगों के मिश्रण से जो रंग बनते हैं वो द्वितीयक रंग कहलाते हैं। बात हो रही है तृतीयक रंग की, तो ये रंग चक्र पर निकटवर्त प्राथमिक और एक द्वितीयक रंग को मिलाकर बनाए जाते हैं। मतलब एक प्राथमिक रंग जैसे कि लाल और नारंगी को अगर मिला दिया जाए तो जो रंग बनेगा वो तृतीयक रंग होगा। नेक्स्ट है उदासीन रंग, जिसको हम बोल देते हैं तटस्थ रंग, ठीक है, जिनका मान लगभग एक ही जैसा रहता है, वो है काला, सफेद और ग्रे। ग्रे यानी कि धूसर कलर, ठीक है। इसके अलावा रजत और धात्विक रंग भी उदासीन रंग कहे जाते हैं। बात कर लेते हैं रंग योजनाओं की। तो रंगों के संयोजन के लिए मार्गदर्शन के रूप में कुछ मूलभूत रंग योजनाएं उपयोग में लाई जाती हैं। एक वर्ण योजना यह सुझाती है कि किन रंगों का संयोजन करना है। रंगों के मान और तीव्रताओं और उपयोग में आने वाले प्रत्येक रंग की मात्रा का निर्धारण डिजाइनर अथवा उपभोक्ता करते हैं। रंग योजना का अध्ययन वर्ण चक्र के संदर्भ में भली भांति किया जाता है। वर्ण योजनाओं की चर्चा दो समूहों में की जा सकती है, पहला संबंधित और दूसरा विषम। बात कर लेते हैं संबंधित योजनाओं की। तो संबंधित योजनाओं में कम से कम एक रंग सामान्य होता है। यह योजना है एक वर्णी सुमे का अर्थ कि सुमेल एक रंग पर आधारित है। इस अकेले रंग के मान और तीव्रता में विविधता लाई जा सकती है। अनेक वर्णीय सुमेली केवल उदासीन रंगों का उपयोग करता है, जैसे काले और सफ़ेद का संयोजन। विशेषतापूर्ण उदासीन एक रंग और एक उदासीन या एक आवरणी रंग का उपयोग करता है।
अनुरूप सुमेल का अर्थ उस वर्ण संयोजन से है जिसे वर्ण चक्र के दो या तीन निकटवर्ती रंगों के उपयोग से प्राप्त किया जाए। अब बात कर लेते हैं विषम योजनाओं की। तो पूरक सुमेल में दो रंगों का उपयोग किया जाता है जो वर्ण चक्र में एक दूसरे के ठीक सामने होते हैं। दोहरा पूरक, देखो यहाँ पे मैं आपको बता दूं पूरक किसे कहते हैं। पूरक हो जाता है, आ, हम द्वितीयक रंग बना रहे थे, यानी कि हमने दो प्राइमरी कलर को मिला करके एक कलर बनाया जिसको हम सेकेंडरी कलर या द्वितीयक रंग बोलते हैं। हमने लाल और पीले को मिलाया, ठीक है, हमारा नारंगी बना और हमारा तीसरा प्राथमिक कलर बच गया कौन सा, नीला। तो बना जो कलर यानी सेकेंडरी कलर जो बना नारंगी, वो पूरक होगा किसका, नीले रंग का। यानी कि दो प्राथमिक रंगों के मेल से जो द्वितीयक रंग बनता है वह पूरक होता है बाकी बचे हुए तीसरे प्राथमिक रंग का। ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप मुझे लगता है पूरक रंग की अवधारणा को समझ गए होंगे। दोहरा पूरक सुमेल दो पूरक युगों से होता है जो वक्र चक्र में पड़ोसी होते हैं। विभाजित पूरक सुमेल में एक रंग उसके पूरक रंग और पड़ोसी रंग का उपयोग कर तीन रंगों का संयोजन होता है। अनुरूप सुमेल अनुरूप और पूरक योजनाओं का संयोजन है। इसमें पड़ोसी रंगों के समूह में प्रधानता के लिए पूरक का चयन किया जाता है। नेक्स्ट है ऋणात्मक सुमेल वर्ण चक्र पर एक दूसरे के समान दूरी पर स्थित तीन रंगों का संयोजन होता है। बनावट क्या है, जिसको हम बुनावट भी बोल देते हैं। बुनावट दिखने और छूने की एक संवेदी अनुभूति है। दोस्तों ये धरातल होता है, ठीक है, यानी जिस पर हम काम कर रहे हैं, जो वस्त्र की स्पर्शी तथा दृश्य गुणवत्ता को बताती है। यह कैसा दिखाई देता है, ये चमकीला दिखता है, मंद दिखता है, घना दिखता है आदि। प्रकृति कैसी है, ढीला है, लटका हुआ है, कड़ा है, कैसा। छूने पर कैसा लगता है, नरम है, कड़क है, रूखा है, उबड़ खाबड़ है, खुरदुरा है। बनावट का निर्धारण कैसा होता है, तो निर्धारण करते हैं रेशा, धागे का संसाधन, धागे का प्रकार, वस्त्र निर्माण की तकनीक, वस्त्र सज्जा, पृष्ठीय सज्जा। बात कर लेते हैं रेखा के बारे में। रेखा उस चिन्ह को कहते हैं जो दो बिंदुओं के बीच को जोड़ती है, यानी दो बिंदुओं के बीच की दूरी रेखा कहलाती है। रेखा मूल रूप से दो प्रकार की होती है, सरल रेखा और वक्र रेखा। सरल रेखा वो होती है जो एक सीधी डंडे की तरह अखंडित, मतलब बिना टूटी रेखा होती है। सरल रेखा अपनी दिशा के अनुसार विभिन्न प्रभावों का सर्जन करती है, वो मनोवृत्ति का प्रदर्शन भी करती है। ऊर्ध्वाधर रेखाएं कैसी होती हैं, जो ऊपर से नीचे की गति पर बल देती हैं, ऊंचाई के महत्व को बताती हैं और जो तीव्र, सम्मानजनक और सुरक्षित होता है।
क्षैतिज रेखाएं कैसी होती हैं? देखो दोस्तों, ऊर्ध्वाधर यानी सीधी खड़ी रेखा और क्षैतिज रेखा मतलब ऐसे लेटी हुई रेखा को हम क्षैतिज रेखा कहते हैं। एक और से दूसरी ओर गति बल देती है और चौड़ाई के भ्रम का सर्जन करती है, क्योंकि ये धरातली रेखा की पुनरावृत्ति करती है। ये एक स्थायी एवं सौम्य प्रभाव उत्पन्न करती है, एक तरह से आराम की अवस्था को क्षैतिज रेखा दिखाती है। तिर्यक अथवा विकर्ण रेखाएं कैसी होती हैं? तो दोस्तों इस तरह से आड़ी तिरछी रेखाओं को तिर्यक या विकर्ण रेखाएं कहा जाता है। कोण की कोटि और दिशा पर निर्भर करते हुए चौड़ाई और ऊंचाई को बढ़ाती या घटाती हैं। ये एक सक्रिय, आश्चर्यजनक अथवा नाटकीय प्रभाव का सर्जन करती हैं। वक्र रेखाएं किसे कहते हैं? तो वक्र रेखा दोस्तों इस तरह की रेखा को वक्र रेखा कहा जाता है, इस तरह की रेखा को। वक्र रेखा किसी भी कोटि की गोलाई वाली रेखा होती है। वक्र रेखा एक सरल चाप अथवा एक मुक्त हस्त से खींचा गया वक्र होता है। गोलाई की कोटि वक्र का निर्धारण करती है। अल्प कोटि की गोलाई सीमित वक्र कहलाती है। अधिक कोटि की गोलाई एक वृत्तीय वक्र देती है। आकृतियाँ और आकार, मतलब आकृतियाँ और आकार क्या होता है, मतलब एक तरह से रूप क्या होता है। तो रेखाओं को जोड़कर बनाए जाने वाली आकृतियाँ द्विमीय यानी कि द्विआयामी और त्रिआयामी हो सकती हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर बताऊंगी द्विमीय और त्रिविमीय, मतलब जिस आकृति में सिर्फ लंबाई और चौड़ाई होती है वो द्विविमीय आकृति कहलाती हैं, और वे आकृति जिसके अंदर लंबाई और चौड़ाई के साथ साथ उसकी कुछ ऊंचाई या मोटाई भी होती है वो त्रिविमीय आकृति कहलाती हैं। द्विविमीय आकृतियों को हम उठा नहीं सकते, लेकिन त्रिविमीय आकृतियों को हम छूकर देख सकते हैं और उठा सकते हैं। और दोस्तों इसी के साथ इन आकृतियों के चार मूलभूत समूह होते हैं। वो हैं प्राकृतिक आकृतियां जो प्रकृति अथवा मानव निर्मित वस्तुओं की नकल होती हैं। नेक्स्ट फैशनेबल शैली, ज्यामितीय आकृतियां और अमूर्त आकृतियां। यहाँ पर मैं ज्यामिति तो आप समझ ही गए होंगे, गोल, चौकोर और क्या नाम, चौरस, वर्गाकार, बेलनाकार, त्रिभुजाकार, ये सब। और अमूर्त मैं यहाँ पर आपको एक वर्ड बताना चाहूँगी। अमूर्त से मतलब है जिसका कोई मूर्त रूप ना हो, जिसका कोई मूर्ति रूप ना हो, जिसको देखा गया ना हो, जो अकल्पनीय हो पूरी तरीके से।
बात कर लेते हैं पैटर्न की। एक पैटर्न तब बनता है जब आकृतियां एक साथ समूहित की जाती हैं। ये समूहन एक प्रकार की आकृतियों अथवा दो या अधिक प्रकार की आकृतियों के संयोजन को हो सकता है। डिज़ाइन के सिद्धांत क्या हैं? वे नियम हैं जो संचालन करते हैं कि किस प्रकार श्रेष्ठतम तरीके से डिज़ाइन के तत्वों को परस्पर मिलाया जाए। प्रत्येक सिद्धांत एक पृथक अस्तित्व रखता है, उन्हें सफलतापूर्वक उपयोग एक प्रभावशाली उत्पाद का निर्माण करता है। हर परिधान को पहचानने वाले को ध्यान में रखते हुए विशिष्ट रूप से डिज़ाइन किया जाता है। सिद्धांत डिज़ाइनिंग के लिए विशिष्ट दिशाएं निर्धारित करते हैं। एक डिज़ाइनर को इन सिद्धांत के बारे में कल्पना करनी होगी। अनुपात क्या है? अनुपात का अर्थ वस्तु के एक भाग का दूसरे भाग से संबंध होता है। एक अच्छा डिज़ाइन विश्लेषण नहीं होने देता। तत्वों को इनकी कुशलतापूर्वक सम्मिश्रित किया जाता है। जहाँ से एक समाप्त होता है और दूसरा प्रारंभ होता है, वह वास्तव में प्रकट नहीं होता। यह संबंध आमाप, रंग, आकृति और बुनावट में सर्जित किया जा सकता है। अनुपात के प्रकार। रंग का अनुपात। स्वर्णिम माध्य का प्रयोग करते हुए रंग का अनुपात उत्पन्न करने के लिए कमीज और पैंट के विभिन्न रंग पहने जा सकते हैं। बुनावट का अनुपात। यह तब प्राप्त होता है जब पोशाक बनाने वाली सामग्री की विभिन्न बुनावटें पोशाक पहनने वाले व्यक्ति का साइज बढ़ा या घटा देती हैं। उदाहरण के लिए एक दुबले और ठिगने व्यक्ति पर भारी तथा बृहदाकार बुनावटें हावी होती प्रतीत होती हैं। आकृति तथा रूप का अनुपात। एक पोशाक में कलाकृतियों अथवा छपाई का साइज और स्थिति पहचानने वाले साइज के अनुपात में होते हैं। शरीर की चौड़ाई, कमर या धड़ की लंबाई, टांगों की लंबाई आदर्श शारीरिक आकृति से अलग हो सकती है। वस्त्र धारण रुचिकर ढंग से बंधे भद्दे शारीरिक अनुपात का एक उचित अनुपात में रूपांतरण करते हैं। नेक्स्ट है औपचारिक संतुलन। परिधान का एक पक्ष दूसरे पक्ष की सटीक प्रति होता है। काल्पनिक रेखा के द्वारा दो समान भागों में विभाजित किया जा सकता है। कम महंगी और सबसे अधिक अपेक्षित प्रकार की डिज़ाइन, स्थिरता, गरिमा और औपचारिकता, लेकिन नीरस। कम रचनात्मक रंग बनावट का उपयोग जैसे स्कर्ट, कार्डिगन या फिर सूट। अनौपचारिक संतुलन। दोनों तरफ परिधान की संरचना अलग अलग है। उत्साह प्रदान नाटकीय और ध्यान आकर्षित करता है। संतुलन बनाने के लिए अधिक रचनात्मकता दी गई है। शरीर की अनियमितता, विशेष अवसर पर कपड़े और अधिक महंगा होना। आवर्तिता क्या है? आवर्तिता का अर्थ है डिजाइन अथवा विवरण की लाइनों, रंगों अथवा अन्य तत्वों को दोहराकर पैटर्न का सर्जन करना, जिसके माध्यम से पदार्थ या वस्तु आंख को अच्छी लगे। आवर्तिता रेखाओं, आकृतियों रंगों तथा बुनावट का उपयोग कर इस प्रकार सर्जित की जा सकती है कि यह दृश्य एकता दर्शाती है। सामंजस्यता सामंजस्यता अथवा एकता तब उत्पन्न होती है जब डिज़ाइन के सभी तत्व एक रोचक सामंजस्यपूर्ण प्रभाव के साथ एक दूसरे के साथ आते हैं। यह विपणन योग्य जन स्वीकृति डिज़ाइनों के उत्पादन में एक महत्वपूर्ण कारक है। आकृति द्वारा सामंजस्यता यह तब उत्पन्न होती है जब पोशाक के सभी भाग एक जैसी आकृति दिखाते हैं। जब कॉलर, कफ तथा किनारे गोलाई लिए होते हैं, तब यदि जेबें वर्गाकार बना दी जाएं तो ये डिज़ाइन की निरंतरता में बाधक होंगी। दोस्तों, इसी के साथ हमारे ये वाले चैप्टर के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स यहीं पर ख़त्म होते हैं। आशा करती हूँ आपको चैप्टर समझ आया होगा। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करें।